बॉर्णिंग फ्रेंड्स मैं नाम नोच कुमार है और आज मैं आपको बताने जा रहा हूं कि फिसाई कैमरा जो है जो इसका मोडल है इसको कैसे करते हैं और को उपएंट्स करते हैं तो सबसे मोडल समझ लीजीAngel और 11 म.m.m. मतलब इसमीटर है और सी का मतलब होता है मैक भी है या फिर आप प्र griev लेखाना चाहते हैं कैमरे कहीं और लगा सकते हैं और माइक ही और अडिशनल माइक आप लगा सकते हैं इसमें मीमोरी कार्ड इसमें अप्शन दिया हुआ है इसमें WDR के फीचर्स अप्शन दिया हुआ है तो यह डबा खोलेंगे तो आपको इस डबे में सिर्फ यह आपका एक डैकेट मिलेगा और यह आपका कैमरा का व्यू ह ठीक है यह आपको कैमरे का ऐसा फीचर्स मिलेगा यह डबा कहां लगेगा यह बैक साइड में लग जाएगा इस तरह से और इसको आप जहाँ से सेलिंग मांट के थ्रू आप इसको लगा सकते हैं ठीक है अब इसमें अप्शन क्या-क्या दिया हुआ है तो एक इसमें इन प आप लगा सकते हैं अडिस्नल और यह आपका दिया हुआ है स्पीकर का और यू आउट इससे मतलब होता क्या है कि आप अपना स्पीकर भी लगा सकते हैं जिससे टूबी कम्निकेशन किया जा सकता है ठीक है तो यह रहा अब और एक इसमें लैंपोर्ट दिया हुआ हुआ मै इसका बाइडीफोल्ट है 192.168.1.250 ठीक है इसका बाइडीफोल्ट IP है और यह मैंने कैमरा लगा दिया ठीक है अब इसको मैं साइटर फिरता हूँ अभी यहां पर देखेंगे की इसका साथ से पहले आप जब भी खोलेंगे तो यहां पर डालेंगे सिंपल सा फंडा है जो आईपी मैंने बताया आपको 192.168.1.250 यह आपका अड्रस आईपी अड्रस हो गया ठीक है आईपी डालने के बाद आप करेंगे क्या कि इसको इंटर प्रेस करेंगे इंटर जब प्रेस करेंगे तो इस तरह से आपका आईपी खुलेगा अभी मैंने इसका 13 बना रखा है तो इसको आप 13 डालिए यह आपका खुल गया इस तरह से आपका वेब इंटरफेस इसको बो पासवर्ड मोडिफाई करने का option देगा, पासवर्ड मोडिफाई करने के बाद जो भी अपने पासवर्ड बनाएंगे, 1321-ADMIN मेरा पासवर्ड है, इसको लॉगिन कीजिएगा, ठीक है, लॉगिन करने के बाद आपको, सिंपल सा आपको वीडियो ये खुल जाएगा, in case अग खसद से पाल, निट वर्ड कॉप्शन है, TCP, IP में जाएंगे, TCP, IP में जाने के बाद यहाँ पर, DSCP करेंगे, तो फिर DSCP जासे ही करेंगे, तो यह जो 200 IP जो दिखा रहा था, आपको मैंने शुरू में बताया, कि 200 इसको बाइड डिफॉल्ट IP है, वो जो भी आपका इंडिय जब भी जितना बार भी camera restart हो, या router restart हो, तो problem नहीं आए, IP conflict होने का chances रहता है, तो वो इस चीज़ से बचने के लिए इसको आप fix कर देंगे, fix करने के बाद आप save कर लेंगे, IP conflict का मतलब होता है, कि एक ही IP दो camera को alert हो जाता है, तो जिससे क्या होता है, प्रोलम क्या होता है, कि आपको camera दोनों problem करेंगे, या तो चलेंगे या फिर दोनों camera बंद हो जाते है, तो वो होता IP conflict, ठीक है, यहाँ पर हम एक बार install भी चेक कर लेंगे, यहाँ देखी, online दिखा रहा है, इसको internet भी मिल गया है, और यह है, अब करना क्या है आपको, सरसे पहले आप live view में आए क्या यह ceiling mount पर है, या फिर यह vertical mount पर है, या फिर यह flat mount पर है, मतलब camera को आपने ऐसे रखा है, या ऐसे रखा है, या फिर ऐसे रखा है, इस तरह से यह मतलब होता है, ठीक है, माली जी हमने camera को अभी इस mode पर रखा है, इस mode पर रखा है आपको camera को, ठीक है, अब यह जो आप option देख रहे है इसको अगर आप जिस हिसाब से भी करेंगे आप अपने हिसाब से camera को चाहते हैं कि इस तरह से भी camera आपको दिख जाएगा ठीक है अगर आप चाहते हैं कि camera हमें इस तरह से दिखे display के उपर तो एक ही camera है कुछ नहीं करना है अपको settings करना एक ही camera को multiple option पर देख सकते हैं तो यह बढ़ा करके आप देख लिए इस तरह से ठीक है आप यह चीज़े आपको मॉवाइल पर भी फंसन अबलेबल होगा ठीक है या फिर आप इस तरह से देखना चाहते हैं जिस हिसाब से आप चाहते हैं कैमरे को मिल्टिप्लाई करके देखना यह डिस्प्ले पर भी आपका ओप्सन आ जाएगा लेकिन हां यह सारे नभीर में नहीं चलेंगे इसका यह जो फंसन मैं जो कर दिखा रहा हूं आपको यह डी है जैसे माली यह मॉडल होगे आपको जैसे 16 चनल का इन भी और होता है तो उसमें आपको दिखने होता है कि 4K 4162-V2 तो यह जो 4162 है न 4162 यहां पर 5162 भी आ सकता है 6162 भी आ सकता है तो 4K सेम रहेगा आपका 6 वाला जो फंसन है आपका उसमें डी रैक का आपको मिल जा रहा हूँ अधर्वाइस आप इसको फोन पे भी लाइव वगरा वे देख सकते हैं ठीक है उसके बाद आप जैसा भी चाहते हैं इस तरह से बॉक्स बनने के लिए आप कर दीजिए अगर माली यह कैमरा आपने इस मोड पे लगाया है नॉर्माली आपको यह मोड है आपका क्यामड दिखे यह इस तरह से कैमरा आपको दिखे यह एप कि इस मोडे पर किस मोड पर आप कमफ़टेबल है जो आपको ऐच्छा भी और थे रहा है ठीक है यह camera घुमा करके आप अपने चाहते हैं आपने चाहते हैं यह camera है आपको एक जगह लग गया और आप अपने हिसाब से देख सकते हैं माल लिजे आप ये वियर मोड का उप्शन एक और है ठीक है ये जो आप वियर मोड देख रहे हैं एक उप्शन यह भी यह तो आप अपने हिसाफ से कि यह देखिए जैसे आप चाहते हैं वैसे उस तरह से आप देखना चाहते हैं जी इस हिसाब से आप चाहते हैं मल्टिप्लिकेशन करने के लिए अपने हिसाब से कैसे देखना चाहते हैं उस हिसाब से आप कर सकते हैं एक option ये भी है ये देख लिए एक ये है ये आपका ठीक है माले जे camera को ऐसे दिखना है तो ये हमने कुछ नहीं कर रहा है ये camera के ही features है इस तरह का ठीक है अब आपको इसमें audio चाहिए होगा ठीक है तो आप setting में जाएंगे क्योंकि mic इसमें इन बिट लगा हुआ audio है ठीक है अब आप इसको camera में जाएएगा camera में आपका ये video का option है video का option है कि ये किस bit repeat पे हमको set करना है किस compression पे हमको set करना है ठीक है उसके बाद हमको i frame interval क्या होगा cbr होगा किस frame पे हमको set करना है तो ये सब सारा चीज़े ये आपका main stream पे जो record होता है और ये आपका जो है sub stream जिसमें आप live view आप देख रहे हैं अब यहाँ पे audio का option आता है आपका audio का option आप mic enable कर दीजिएगा ये देखिए default जब आप लेंगे ये लिलन में लगा हुआ रहता है ठीक है इसको आपको mic पे लाना पड़ेगा यहाँ mic जब कर देंगे और इसको save करेंगे ठीक है ये मैंने बता रहा था अब आप live पे आएंगे ठीक है और live पे आने के बाद आप जैसे ही ये ख्लिक करेंगे तो आपका ये देखिए आपको अब ये eco crew produce हो रहा है मैं बता रहा हूँ आपको ये eco crew produce हो रहा है क्योंकि camera और ये system हमारा पास में रखा हुआ है मैंने इसको धूर पे भी आके देखा है करीपरी 10 मीटर 12 मीटर 15 मीटर पे बहुत बढ़ी है clear आवाज आता है जैसे हम आपको इस पर display करते हैं फोन पर जैसे हम बात करते हैं तो उस तरह का बिल्कुल आपको आवाज Mr. Clear आपको आता है ठीक है अब हम आते हैं इसका थोड़ा सा setting और मैं बताना चाहूंगा यहां से आपका snapshot ले सकते हैं ठीक है यह आपका snapshot भी आगया यह देखें यहां क्लिक करेंगे यह आपको देखेगा सामने आपको किस तरह का snapshot है आप इसको बढ़ा भी करके दे सकते हैं यह है आपका snapshot लाइभ अबने ले लिया या फिर आप live recording भी चाहते हैं फोन पर तो इसका application में जैसे नौर्मली आप GCMO भी जानते हैं इसका भी सेम application है GCMO भी सेम configuration लो ऐसे ही करना है जैसे आपको करता है मैं फोन पर भी आपको दिखाऊंगा ठीक है केंडिशन्स वगेरा में क्या है आपका कि आपका यह डबलो डियर्स वगेरा है वाइड ब्राउन जो भी एक्स्पोजर है पिक्चर से आई एर है ठीक है नहीं फिस आई कैमरा है यह डिपेंड करता है कि सीलिंग पर लगा रहे हैं आपर रिकॉरडिंग डेसे डिड कर सकते है सनाउट ले सकते हैं आप इसमें ठीक है नहीं उस घ reinforcement से आप स्बकूच इसमें बना सकते हैं जो भी आपका है मल्टिपली उजर भी जाते हैं कि नहीं दस लोग इसको एक्सेस करें तो वो भी आप कर सकते हैं बस आपको करना किया होगा एक्सेस जाना है जो जर बनाना है है फिलाल मैं आपको आता हूं अपने आ उज़से पहले आपको बताने जा रहा हूँ की जैसे यह GCMove application है आपका यहाथ पर ठीक है GCMove इसमे हम जब click करेंगे तो आपका यह camera कुल गए अब आपका करना क्या है आपको कि यह जो आपका button है इस पर आपको click करना है ठीक है इस पर आपको add करने के लिए option ही आ जाएगा okay आना है wired पर आना है next करना है जैसे आप इंस्टाउंट पे क्लिक करेंगे तो आपको scan का option देदेगा यहां setting पे जाना है आपको ठीक है और आपको वहाँ पे जाना है आपको यह network पे नेटवर्क पे जाने के बाद यह TCP IP में जाएंगे और यह आपको दिख जाएगा इंस्टाउंट पे ठीक है यहां पे option इसका scan करने का scan पे क्लिक करेंगे और यह scan हो गया जो आपको पासवर्ड ए camera का 321-ADM-IN ठीक है simple साइस को करेंगे इसको save कर देंगे यह start like review depend upon your आप जैसा भी चाहते हैं दोनों में आ जाएगा आपको मैं start like review कर देता हूं यहां नाम डालना है आपको मैं लेजिए मैं डाल दीता हूं फिस आई camera ठीक है save कर दिया यह लिख रहा है device already exist process यह है आपका मैं आपको बता रहा था कि कैसे इसको add करना है mobile पर similarly बाहर जाएंगे अगर आपके पास सिर्फ यह camera है तो ऐसा कर सकते हैं या अगर डी बियार या इन बियार पर कर रहे हैं तो जैसे इन बियार को करते हैं online simple वैसी जाना है आपको अब यहां पर जाना है आपको यहां पर मैंने देखिए फिसाई जोल रखा है add किया है इसको start like review करेंगे ठीक ह यह देखिए camera के आगे आपका ठीक है इसको बड़ा करना है आप अपने ही जाप से बड़ा कर सकते हैं ठीक है अगर यहां पर से आगर आप बात करना चाहते हैं तो यहां से भी आपका option है देखिए hello hello तो यहां पर भी आप जो है सकी बात कर सकते हैं देखिए तो इस तरह से आप जो सुसुन रहे हैं ठीक है तो यह आपका है कि यहां से भी आप सुन सकते हैं क्या हो रहा है नहीं हो रहा है ठीक है अब यहां पर और एक चीज़ दिखाना चाहते हैं आपको यहां माइक का option है ठीक है यहां लाइब रिकर्ड चाहते हैं यह रिकार्ड भी होगे आपका इसोफ ही आपका इस था से करने के लिए कि मतलब यह जो मैंने आपको दिखा रहा था ना वह कि अपके उपर है कि यह इसको आप कैसे करना चाहते यह इसका आपसन ने देखिए यह वाला लास्ट वाला यह जो आपका आपसन दिक रहा है यह वाला इसको आप जैसे ही क्लिक करेंगे यह हो गया अब अपने हिसाब से इधर करना चाहते हैं गोल घुमाना चाहते हैं उस हिसाब से आप कर सकते हैं ठीक है इसको बोलते हैं ड्विरापिंग ठीक है अब इसके बाद हम आते हैं एक आपसन और आओ यह आपको दिखेगा यह मेंस् सब्स्ट्रीम पे है यह चला गया मेंस्ट्रीम पे ठीक है यह कुछ आपको ज्यादा इसमें फास्ट और अडवांस दिखेगा यह देखिए आपको अच्छा नहीं दिख रहा है यह आपको फट गया सीमिलर लिए किसी पर हम जाएंगे तो आपको इस पे भी आपको दिख जाएगा यह यह तो इसी तरीक ऐसा है कि आपको सर दिखना है बाकी ओबरॉल तो मैंने आपको बताई दिया कैसे इसको लाइन के बल लगाना है किसी भी स्विच में आप लगा सकते हैं पी योई जैसे इसको बारा बोल्ट चाहिए उसके भी आप कर सकते हैं या फिर आप सेपरेट अट्टर के दूरू भी चला सकते हैं वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक और जरूर कीजिएगा और शेयर करने से फायदा भी आप ही को होगा क्योंकि ज्यादा ज्यादा जनकारी लोग को होगा तो